सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टाटा इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन शेयर के बारे में। अब इस स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या लेवल्स हो सकते हैं वो देख लेते हैं। तो लास्ट टाइम मैंने आपको स्टॉक में दो टारगेट्स बताए थे और वो दोनों हमें यहाँ पे अचीव होते हुए देखने को मिल गए थे आ, पिछले कुछ डेज़ में। अब यहाँ पे उसके बाद हमारे लिए क्या मूव निकल के आ रहा है वो सबसे पहले देख लेते हैं। तो अभी अगर आप देखोगे तो स्टॉक एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है इस एरिया के अराउंड। अब अगर आप देखोगे तो ये 7580 का जो लेवल है यहाँ पे स्टॉक रेजिस्ट कर रहा है। आप देखोगे ऊपर गया था, इसने हमारा दूसरा टारगेट कंप्लीट करा जो मैंने आपको पिछली बार बताया था, और फिर उसके बाद दोबारा ये इसी के नीचे क्लोज हुआ है। इसके ऊपर क्लोज होता तो मैंने आपको बताया था कि ऊपर के टारगेट्स मिल जाएंगे, बट ऐसा नहीं हुआ। अब यहाँ पे आप देखोगे तो ये रिजेक्शन मिली है, उसके बाद दूसरी बार भी यहाँ पे ये ऊपर ब्रेक करने की कोशिश की बट रिजेक्शन मिली है। तो इससे हमें क्या समझ आता है कि ये जो 7500 का प्राइस है ये काफ़ी ज़बरदस्त इसका लिए रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। आ, पहले आप देखोगे तो इसी एरिया के अराउंड रेजिस्टेंस मिला था, उसके बाद इसी एरिया के अराउंड फिर रेजिस्टेंस मिला था, और जब पहले इसने इसको ब्रेक करा था तो यहाँ पे ये अप मूव भी काफ़ी ज़बरदस्त आया था। तो ये बात तो क्लियर हो चुकी है कि अब यहाँ पे जो 7500 का जो लेवल होने वाला है ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ज़रूरी होने वाला है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि अगर ये ब्रेक होता है ऊपर की साइड, ठीक है, ऊपर की साइड अगर ये ब्रेक होके रीटेस्ट कर लेता है तो हमारे लिए ऊपर के टारगेट्स ओपन हो जाएंगे। अब यहाँ पे ऊपर के क्या क्या टारगेट्स होंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहला जो टारगेट हमारे लिए निकल के आएगा वो होगा सेवेंटी नाइन हंड्रेड रुपीज़ का, और ये अगर ब्रेक होता है तो उसके बाद हमें फिर एट थाउजेंड थ्री हंड्रेड के लेवल भी देखने को मिल जाएंगे। ये दो टारगेट्स निकल के आ रहे हैं सेवेंटी नाइन हंड्रेड का और एट्टी थ्री हंड्रेड का, पर ये तभी होगा जब ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड का लेवल ब्रेक होगा, जो मैंने आपको स्टार्टिंग से बता रहा हूँ। तो ये हमारे ऊपर के टारगेट्स हो सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके दूसरे सिनेरियो की कि इसका सपोर्ट कहाँ हो सकता है। तो आप देखोगे तो ये जो एरिया है ना, ये वाला 6900 का या 7000 का ही आप मान लो, 7000 एक साइकोलॉजिकल लेवल भी हो जाता है। तो अगर 7000 का लेवल यहाँ पे ब्रेक होता है नीचे की तरफ तो यहाँ पे हमें फिर डाउन साइड का मूवमेंट देखने को मिलेगा। अब ये जो 7000 का लेवल है ये मैं ऐसे ही नहीं निकाल रहा 6990 का, ये लेवल मैंने ऐसे ही नहीं बताया, इसके पीछे रीज़न है। आप देखोगे तो यहाँ पे इसने रिजेक्शन लिया है नीचे की साइड भी, तो ये ऊपर और नीचे की साइड एक रेंज स्क्वीज हो रही है यहाँ पे, और ये जिस भी साइड ब्रेकआउट देगा ना ये काफ़ी ज़बरदस्त ब्रेकआउट देगा और वहाँ पे हमें फिर अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, ये रेंज आप देखोगे ना इसने नीचे की तरफ क्लोज करा, इसने दो बार ऊपर ट्राई करा ना ऊपर क्लोज कर पाया। तो ये जो रेंज है ना ये इस रेंज में फंसा हुआ है स्टॉक। और अगर आप पहले देखोगे तो पहले भी इसी एरिया के अराउंड रेजिस्टेंस मिला था, इस रेजिस्टेंस मिला था, इधर रेजिस्टेंस मिला था, इधर मिला था और इधर से ही सपोर्ट भी मिला था। तो अगर आप थोड़े बहुत भी टेक्निकल जानते हो तो आपको पता होता है कि जब एक सपोर्ट ब्रेक हो जाता है तो वो रेजिस्टेंस बन जाता है, और जब एक रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाता है तो वो सपोर्ट बन जाता है। ठीक है, तो यही चीज़ यहाँ पे है, आपको मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया है इसका कि यहाँ पे कौन सा लेवल ज़रूरी होने वाला है। सेवन थाउजेंड का लेवल लेके चलो, अगर सेवन थाउजेंड का लेवल नीचे की तरफ ब्रेक होता है, रीटेस्ट कर लेता है, तो फिर यहाँ पे हमें सेलिंग देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो नीचे के लिए और टारगेट्स भी मैं आपको बताया हूँ कि नीचे आपको कहाँ तक सेलिंग देखने को मिल सकती है। पहला आपके लिए टारगेट यहाँ पे निकल के आएगा सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ का, और ये ब्रेक होता है तो फिर हमें फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड तक के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। दोनों साइड के लिए मैंने आपको दो दो टारगेट्स बता दिए हैं। अब इस पर नज़र बनाए रखना, स्टॉक पे किस तरीके से मूवमेंट हो रही है वो कैप्चर करते रहना, और साथ ही साथ मैं आपको अपडेट तो करता ही रहूँगा, ठीक है। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। ऐसी और वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।